Exercise 6C में हमें करना है फैक्टराइज इन गिवन पॉलिनोमियल्स का। तो देखते हैं इसका question नंबर वन जो है a x square plus b y square plus b x square plus a y square. तो इस पॉलिनोमियल को हमें यहाँ पे क्या करना है, फैक्टराइज करना है। एंड यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है कि जो ये पॉलिनोमियल है ये चार टर्म से मिलके बना हुआ है। तो इस पॉलिनोमियल को हम किस तरह से फैक्टराइज करेंगे यहाँ पे, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे ग्रुपिंग करेंगे दो दो टर्म की, ठीक है। किन्हीं दो टर्म की एक साथ ग्रुपिंग करेंगे, किन्हीं दो टर्म्स की एक साथ ग्रुपिंग करेंगे। अब किस तरह से ग्रुपिंग करते हैं हम यहाँ पे ये देख लेते हैं। जैसे इसकी फर्स्ट टर्म है ए एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर एंड इसकी थर्ड टर्म है बी एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, इनमें एक्स स्क्वायर कॉमन दिख रहा है। तो इन दोनों की हम क्या कर लेते हैं, ग्रुपिंग कर लेते हैं। तो इन दोनों को मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, ये है a x square plus b x square. तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर कॉमन था इसलिए हमने यहाँ पे इनकी ग्रुपिंग कर ली है, ठीक है। आगे हमारे पास यहाँ पे है इसकी second term and fourth term, तो ये है y square and y square, इन दोनों में कॉमन है तो हम यहाँ पे इनकी ग्रुपिंग कर लेते हैं। प्लस का साइन ये हो जाएगा यहाँ पे b y square and plus a y square, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इन दोनों में एक्स स्क्वायर कॉमन था, ठीक है, तो यहाँ पे क्या करते हैं हम एक्स स्क्वायर को कॉमन ले लेते हैं, ठीक है ना, बाहर निकाल लिया हमने एक्स स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पे ए एक्स स्क्वायर से जब एक्स स्क्वायर बाहर आ गया तो बचा क्या, ए बचा, एंड प्लस यहाँ पे बी एक्स स्क्वायर से जब एक्स स्क्वायर बाहर आ गया तो बचा क्या, ये बचा बी, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे प्लस का साइन। अब देखिए इसमें b y square and a y square, तो इनमें हमें क्या कॉमन मिल रहा है, यहाँ पे मिल रहा है वाई स्क्वायर कॉमन, तो हम वाई स्क्वायर को बाहर निकाल लेते हैं, तो वाई स्क्वायर आ गया यहाँ पे। अब देखिए इस बी वाई स्क्वायर से जब वाई स्क्वायर बाहर आ गया तो यहाँ पे क्या बचा, बी बचा, एंड यहाँ पे प्लस का sign, and a y square से जब वाई स्क्वायर बाहर आ गया तो यहाँ पे क्या बचा, ये बचा ए, ठीक है। इसको मैं बी प्लस ए को ए प्लस बी राइट कर सकता हूँ इस तरह से, x square a plus b and plus का sign y square a plus b, ठीक है ना, बी प्लस ए को ए प्लस बी हम राइट कर सकते हैं। अब देखिए ये हमारे पास पहले चार टर्म थी, अभी बन चुकी है दो टर्म का पॉलिनोमियल बन चुका है ये, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, इस टर्म में ए प्लस बी है एंड इस टर्म में भी ए प्लस बी है, तो ये इन दोनों में क्या है, कॉमन है। तो इसको हम क्या ले लेते हैं, कॉमन ले लेते हैं, यहाँ से इसको बाहर निकाल लेते हैं दोनों से, तो ये ए प्लस बी हमने एज ए कॉमन ले लिया है। तो यहाँ पे क्या बचा, इस टर्म से जब ए प्लस बी बाहर आ चुका है तो यहाँ पे बचा है एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब अगली जो इसकी टर्म है y square into a plus b, इस ए प्लस बी को हमने यहाँ पे बाहर निकाल लिया तो यहाँ पे क्या बचा, वाई स्क्वायर, तो प्लस वाई स्क्वायर। तो ये इसके क्या होंगे, factors होंगे। अगला है इसका question नंबर टू, ये है यहाँ पे a square plus two b plus a b and plus ये है टू ए। तो इसमें हमें चार टर्म दी गई है, तो यहाँ पे हम उसी तरह से फैक्टराइज करेंगे इसको। पहले हम क्या, क्या करेंगे, किन्हीं दो टर्म्स की ग्रुपिंग करेंगे, फिर किन्हीं दो टर्म्स की ग्रुपिंग करेंगे इन चारों टर्म में से, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको क्या दिख रहा है, जो ये ए स्क्वायर है, ठीक है, तो यहाँ पे ए एंड इसमें ए बी, ठीक है, तो इन दोनों में हमारे पास ए कॉमन आ सकता है, ठीक है। बट देखिए जब मैं यहाँ पे बी लूंगा अगला, तो बी की मैं किसके साथ करूंगा, क्योंकि मेरे पास क्या आना चाहिए, बी कॉमन आना चाहिए, ठीक है। तो हम क्या कर लेते हैं, पहले इसकी और इसकी ग्रुपिंग कर लेते हैं एंड इसकी और इसकी ग्रुपिंग कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको ले लेते हैं हम किसके साथ, ए स्क्वायर, क्या हो जाएगा यहाँ पे, a square plus इसको लिया है मैंने किसके साथ, टू ए के साथ, ठीक है, इसकी ग्रुपिंग की है। एंड इसकी सेकंड टर्म की मैंने थर्ड टर्म के साथ की है। तो यहाँ पे क्या है, ये है two b plus a b. अब देखिए यहाँ पे जो हमारे पास इन दोनों में कॉमन होगा वो क्या होगा, ए कॉमन होगा इन दोनों में, ठीक है, और इन दोनों में क्या कॉमन होगा, बी कॉमन होगा। तो इसको हम बाहर निकाल लेते हैं यहाँ पे, तो ये हो जाएगा ए। अब देखिए इस फर्स्ट टर्म से जब ए स्क्वायर से मैंने ए बाहर निकाल लिया तो अंदर क्या बचा, एक ए बचा, ठीक है ना, एंड यहाँ पे प्लस का साइन, इस ए को हम बाहर निकाल चुके हैं तो क्या बचा, टू बचा, एंड यहाँ पे प्लस का साइन, यहाँ पे हमने किसको बाहर निकाल लिया है, बी को, ठीक है ना, बी यहाँ पे दोनों में कॉमन है तो बी को हम ले लेते हैं कॉमन। एंड जब बी को हम यहाँ से फर्स्ट टर्म से बाहर निकाल चुके हैं तो बचा क्या, टू, एंड यहाँ पे प्लस का साइन, एंड यहाँ पे बी को बाहर निकाल चुके हैं तो बचा क्या यहाँ पे ए, ठीक है। इसको हम ऐसे राइट कर सकते हैं a into a plus two and plus b into a plus two, ठीक है, टू प्लस ए को मैं ए प्लस टू राइट कर सकता हूँ। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास आ चुके हैं ये दो टर्म, तो इन दो टर्म में हमें क्या दिख रहा है यहाँ पे, इसमें ए प्लस टू का मल्टीप्लाई है, इसमें भी ए प्लस टू का मल्टीप्लाई, तो ये दोनों क्या है, कॉमन है, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको कॉमन ले लेता हूँ, तो ये हो जाएगा a plus two as a common, and यहाँ पे ए प्लस टू बाहर आ चुका है तो यहाँ पे क्या बचा, ये बचा ए, एंड इससे ए प्लस टू यहाँ पे आ गया तो यहाँ पे बचा क्या, बी, तो ये इसके factors होंगे, ठीक है। नेक्स्ट है इसका question नंबर थ्री। तो question नंबर थ्री क्या है यहाँ पे, पी एक्स, क्या है यहाँ पे, p x plus q x plus p y plus ये है यहाँ पे क्यू वाई। तो हमें यहाँ पे किन्हीं दो टर्म की ग्रुपिंग करनी है, फिर किन्हीं दो टर्म की ग्रुपिंग करनी है। तो यहाँ पे देख लेते हैं, देखो अगर मैं इसका करता हूँ पी एक्स का और क्यू एक्स का, ठीक है, तो यहाँ पे एक्स कॉमन आ जाएगा दोनों में, क्लियर। एंड यहाँ पे मैं इसका करता हूँ वाई का एंड पी वाई का और क्यू वाई का, तो इन दोनों में वाई कॉमन है, तो यहाँ से हम ग्रुपिंग कर सकते हैं इसकी। तो देखो इसका कर लेते हैं p x plus q x, ठीक है, एंड यहाँ पे plus p y plus q y. तो देखिए क्या हो जाएगा यहाँ पे, अभी देखो यहाँ पे हमें मिल रहा है इसमें एक्स कॉमन एंड इसमें मिल रहा है हमें वाई कॉमन, तो इनको हम बाहर निकाल लेते हैं, तो यहाँ से एक्स आएगा। तो देखिए जब इस पी एक्स से एक्स बाहर आ गया तो यहाँ पे क्या बचा, इसमें बचा पी, एंड यहाँ पे क्यू एक्स में से एक्स बाहर आ गया तो यहाँ पे बचा क्यू, एंड यहाँ पे प्लस का साइन, इस p y and q y में वाई हमारा कॉमन है तो इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। जब पी वाई से हमने वाई को बाहर निकाला तो क्या बचा, पी, एंड प्लस का साइन, क्यू वाई से हमने वाई को बाहर निकाला तो बचा ये हमारे पास क्यू, ठीक है। अभी ये हमारे पास दो टर्म आ चुकी हैं, x into p plus q and y into p plus q, तो इसमें हमारे पास ये पी प्लस क्यू दोनों में कॉमन है तो हम इसको कॉमन ले लेते हैं यहाँ से, तो ये पी प्लस क्यू, ठीक है। अब इस टर्म से x into p plus q से हम पी प्लस क्यू को बाहर निकाल चुके हैं तो ये बचा हमारे पास कितना, एक्स, एंड इस y into p plus q term से हम पी प्लस क्यू को बाहर निकाल चुके हैं तो बचा क्या, वाई। तो ये इन दोनों का क्या होगा, इनका क्या होगा, question नंबर थ्री का फैक्टर होगा, ठीक है ना।
फोर देखते हैं इसका। तो question नंबर फोर है यहाँ पे x cube plus three x square plus six x and plus eighteen. तो यहाँ पे हमें इसको इसको क्या करना है, फैक्टराइज करना है, तो वही कर लेते हैं, इसमें रीग्रुपिंग कर लेते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे किस तरह से कर सकता हूँ, तो इन दोनों की ग्रुपिंग कर सकता हूँ मैं इस तरह से। अगर मैं इसको लेता हूँ एक्स क्यूब और थ्री एक्स स्क्वायर को, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर कॉमन आ जाएगा दोनों में, ठीक है ना, और यहाँ पे सिक्स कॉमन आ जाएगा। तो मैं इसको एक साथ ले लेता हूँ पहले यहाँ पे x cube plus three x square and plus ये हो जाएगा हमारे पास सिक्स एक्स प्लस एटीन। तो इन दोनों की ग्रुपिंग आ जाएगी यहाँ पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है कि जो एक्स स्क्वायर है ना, इन दोनों में कॉमन हो जाएगा और इसमें हमारा सिक्स और एटीन में से सिक्स कॉमन आ जाएगा, ठीक है। तो देखो किस तरह से करेंगे इसको, यहाँ पे एक्स स्क्वायर में कॉमन निकाल लेता हूँ क्योंकि इसमें भी एक्स स्क्वायर होगा, तो छोटी पावर वाली को ले लेते हैं हम। यहाँ पे एक्स स्क्वायर को मैंने कॉमन ले लिया। जब एक्स स्क्वायर को मैं यहाँ से बाहर निकाल चुका हूँ तो ये क्या हो जाएगा, टू से टू पावर कैंसिल हो जाएगी, इसकी बचेगी एक एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे x to the power one का हमारे पास एक्स आएगा एंड प्लस का साइन थ्री एक्स स्क्वायर वाली टर्म से मैं एक्स स्क्वायर को बाहर निकाल चुका चुका हूँ तो अंदर बचेगा थ्री, ठीक है, एंड प्लस का sign six x and eighteen में मैं यहाँ पे कॉमन ले सकता हूँ किसको, सिक्स को, ठीक है। सिक्स से डिवाइड कर सकते हैं दोनों को, बड़े से बड़ा नंबर हमारे पास यही है। तो यहाँ सिक्स एक्स से मैं सिक्स को बाहर निकाल चुका हूँ, अंदर बचा है एक्स एंड यहाँ पे प्लस का साइन सिक्स थ्री ज़ा एटीन, ठीक है, तो एक्स प्लस थ्री आ गया। अब देखो ये हमारे पास दो टर्म बन चुकी हैं, x square into x plus three and six into x plus three, तो इन दोनों में हमारे पास ये कॉमन है, ठीक है। तो इसको ले लेते हैं कॉमन यहाँ पे एक्स प्लस थ्री, तो अंदर क्या बचा, इस टर्म से मैंने एक्स प्लस थ्री को यहाँ पे बाहर निकाल लिया तो बच गया एक्स स्क्वायर, एंड यहाँ पे इस टर्म से six into x plus three से मैंने इसको बाहर निकाल लिया यहाँ पे एक्स प्लस थ्री को, तो बच गया क्या सिक्स। तो ये इसके factors होंगे।